दरअसल दीमक लकड़ी को अपने भोजन के रूप में खाती है, इसलिए ये जिस भी फर्नीचर पर लग जाती है वहाँ दीमक की पूरी कॉलोनी हमला कर देती है। खास तौर से बरसात के मौसम में दीमकों की संख्या में तेज़ी से बढ़ोतरी होती है और वो अपने पूरे समूह के साथ बड़ी और मोटी लकड़ी को अंदर से पूरी तरीके से खोखला कर देती है। दीमक हमेशा लकड़ी के अंदरूनी हिस्से में रहती है, इसलिए इसे देख पाना बहुत ही मुश्किल होता है। ऐसे में बाज़ार में दीमक को ख़त्म करने के लिए तरह तरह की दवाइयाँ और केमिकल मिलते हैं। इन केमिकल से भरपूर दवाइयों को लकड़ी की चीज़ों में छिड़कने से दीमक तो मर जाते हैं, लेकिन उसकी वजह से घर में तेज़ और ख़तरनाक गंध फैल जाती है। तो इससे अच्छा है कि आप कुछ घरेलू नुस्खों का उपयोग करें दीमक के केस में। सबसे पहला जो तरीका है उसमें आपको इस्तेमाल करना है करेले का। करेले के रस का छिड़काव। करेला खाने से इंसान की सेहत अच्छी होती है, लेकिन ये सब्जी दीमक के लिए मौत का कारण बन सकती है। दरअसल करेले की कड़वी महक से दीमक तुरंत भाग जाते हैं, इसलिए इसका रस बनाकर दीमक को ख़त्म किया जा सकता है। इसके लिए करेले को मिक्सी में पीसकर उसका एक पेस्ट तैयार कर लें और उसके बाद उसको छन्नी से छान लें और उसके बाद स्प्रे बोतल में डालकर जहाँ पर भी दीमक लगी दीमक लगा हुआ है तो वहीं पर आपको उसको छिड़काव कर देना है। ऐसा करने से दीमक धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएंगे। दूसरा तरीका है बोरिक एसिड का। बोरिक एसिड का इस्तेमाल कीड़े मकोड़े को मारने के लिए किया ही जाता है। इसके अलावा यह लकड़ी से दीमक को अलग करने में भी काफ़ी मददगार साबित होता है। बोरिक एसिड आसानी से आपको बाज़ार में मिल जाएगा। जैसे ही दीमक बोरिक एसिड के संपर्क में आते हैं तो उसके तंत्रिका तंत्र पर बुरा प्रभाव पड़ना शुरू हो जाता है और ऐसे में वो जहां पर भी छिड़काव करेंगे वह उस दूर जगह से भाग खड़ा होगा। नेक्स्ट है सिरके का इस्तेमाल करके भी आप दीमक को भगा सकते हैं, जो कि बहुत ही आसान और नेचुरल उपाय है। इसके लिए आपको पानी में थोड़ा सा सिरका मिलाना होगा, फिर उस घोल को दीमक से प्रभावित लकड़ी या फिर फर्नीचर पर छिड़क देना होगा। लगातार दो दिन तक सिरके का पानी छिड़कने से लकड़ी पर लगी दीमक अपने आप मर जाते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा तरीका है जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई तरीका पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।